Assalamualaikum, आज के SketchUp के tutorial में हम soft and smooth edges के बारे में पढ़ेंगे और सबसे पहले हम SketchUp open कर लेते हैं और हमारे पस दो चीजे हैं एक हमारे पर circle है और दुसरा हमारे पर polygon है हम circle और polygon को draw करके soft and smooth edges को इस्तमाल में लाएंगे सबसे पहले हम circle को लाते हैं और इसकी shortcut command हमारे पास सही है तो अगर हमने circle लेंगे और circle लेने से पहले हम यहाँ पर इसकी साइड्स हैं वह भी mention कर सकते हैं और भी हम यहाँ पर circle ले लिया और push tool के जरहे हम इसको पुश कर लेंगे ओपर कि जाने यहाँ पर hidden geometry हमें अभी off की भी है अब आपको दिखाते हैं कि यह हम पास एक object है और यह हमार पास face है और इसके यह बला face है यह totally एक face है मतलब इसको जब हम push pull करते हैं यह देखें तो यह नहीं होता, cannot push pull क्योंकि यह यह देखें, cannot push pull कर्व और smooth subtle और यह smooth है बल्कुल तो इसलिए यह push या pull नहीं हो सकता और अगर हम इसके face पे आते हैं यह देखें इसको हम easily कर सकते हैं और यह है हमारी smooth surface यह हमारी smooth surface है बल्कुल और अब हम क्या करेंगे अगर हमें इसमें push और pull करना है तो हमारे पस दो दीन options हैं एक तो यह है कि हम इसको यहां से convert to polygon हम इसको polygon में convert कर सकते हैं इस surface जो होगी हमारे पस वह hard surface में आ जाएगा अभी हम इसको करके देखते हैं Convert to polygon अब हम इसको कर दिया और इसकी hidden geometry इसको हम on कर देते हैं जैसे हम इसको on किया तो यह देखें हमारे पस अलग लग इसके faces आ गया है अगर हम इसको soft smooth edges करते हैं तो हम इसको degrees को यहां से भी set कर सकते हैं अगर हम इसको 30 से नीचे लेके जाते हैं तो यह ज्यादा hard edges हो जाएंगे इसके यह देखें जैसे कि आपको नजर आ रहा होगा यह ज्यादा hard edges हो गया है यह देखें और अगर हम चाहते हैं कि थोड़ से smooth edges हो तो 30 से above जितना भी होगा तो इसकी smoothness में एजाफ होता जाएगा यह हमारे पस smooth है तो इसको आप हम push करेंगे तो यह देखें यह हमारे पस easily हो रहा है पर पहले हमने इसे convert नहीं किया था Polygon में तो वह क्या था कि वह हमेरे पस एक ही face था वह एक face था वह change नहीं हो रहा था ठीक है यह और अब हम आजाते हैं Polygon पर तो Polygon जो है इसकी sides हम खुद भी mention कर सकते हैं let's suppose हम कहते हैं कि इसकी sides हों जी 20 20 हमने press किया तो अभी हमारे पस इसकी 20 sides है जो हमारे पस Polygon बन रहा है इसकी 20 sides हमारे पस हम इसको push करके उपर ले आते हैं तो यह आपने देखें यह आप देखें और इसकी surface जी हमारे पस वह hard है और अगर हम इसके edges को click करके हम इसको कर देते हैं soften कर देते हैं जगर हम इसको soften किया तो इसमें क्या हुआ कि वहां पर dotted line आगी यह देखें क्या है हम यहां पर इसकी geometry को hide कर देते हैं तो अब क्या हुआ यह अलग face है और यह सारे जिनको हमने soft किया था यह इसका पूरी का इसने एक face बना दी है अब अगर हम आते हैं यहां पर तो यह push नहीं हो रहा बट हम इस face पर आते हैं I hope so कि आपको smooth और soft edges का समझागी होगी मिलते हैं एक और tutorial के साथ अलाफिस